केंद्रीय मंत्री kiren rijiju ने congressnetarahulgandhi के जितनी आबादी उतना हक वाले रुख की आलोचना करते हुए कहा कि इस तरह तो पूर्वोत्तर भारत कम जनसंख्या की वजह से सब कुछ से वंचित ही रह जाएगा। रिजिजू ने एक एक्स Twitter पर एक पोस्ट में कहा, राहुल गांधी आग से खेल रहे हैं। जितनी आबादी उतना हक का उनका आह्वान भारत को तबाह कर देगा। अरुणाचल प्रदेश, पूर्वोत्तर के राज्य, लद्दाख और हजारों छोटे-छोटे समुदाय जिनकी संख्या कम है, उन्हें सब कुछ से वंचित कर देगा। मुश्किल इलाकों में कभी भी ऐसे में विकास के लिए फंड नहीं उपलब्ध हो पाएगा, क्योंकि वहां कुछ लोग ही रहते हैं। देश का अल्पसंख्यक समुदाय राष्ट्र निर्माण के कार्य में अवसर नहीं हासिल कर पाएगा। सत्ता के लिए कोई कितना भूखा हो सकता है। राहुल गांधी देश में जातिगत जनगणना और ओबीसी की जनसंख्या के आधार पर उनके लिए बड़े प्रतिनिधित्व का मुद्दा भी उठा रहे हैं। उन्होंने एक ट्वीट में कहा, बिहार की जातिगत जनगणना से पता चला है कि वहां ओबीसी, एससी और एसटी चौरासी प्रतिशत हैं। केंद्र सरकार के नब्बे सचिवों में सिर्फ तीन ओबीसी हैं, जो भारत का मात्र पाँच प्रतिशत बजट संभालते हैं। इसलिए भारत के जातिगत आंकड़े जानना जरूरी है। जितनी आबादी उतना हक, ये हमारा प्रण है।